नो डाउट Chowmein तो आपने बहुत वैरायटीज़ के ट्राई किए होंगे, खाए होंगे, लेकिन आज मैं जो Chowmein की रेसिपी लेके आई हूँ ये एकदम देसी स्टाइल है। ये कोलकाता या बंगाल में हर घर में बनाया जाता है। आज भी कभी अगर हम अपने विलेज टाउन जाते हैं तो वहाँ पे इसी तरह की Chowmein घरों में बनाई जाती है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और फटाफट बनकर तैयार हो जाती है, क्योंकि वहाँ पे ऑलवेज़ बीन्स, गाजर वगैरह अवेलेबल नहीं होता है या फिर सॉस वगैरह हम इसमें नहीं डालते हैं। एकदम सिंपल देसी स्टाइल में Chowmein बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस यूनिक रेसिपी को आपके साथ शेयर किया जाए। Hey friends, welcome back to Desi-Flavour. मैं हूं आपकी होस्ट मुनमुन और आज मैं लेके आई हूं veg chowmein की रेसिपी एकदम देसी स्टाइल में। तो स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे पानी बॉयल करने के लिए रखा है। यहाँ पे मैं चाव का पैकेट डाल रही हूँ। ये स्मॉल वाले चाव के पैकेट होते हैं, आप चाहे तो जो नॉर्मल Chowmein मिलते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। आप Chowmein का जो भी पैकेट यूज़ करें उसको अच्छे से पहले गर्म पानी में नमक डाल के बॉईल करना है और हमें इसको सेवेंटी टू एटी परसेंट तक कुक कर लेना है। नूडल्स को बॉईल करने में हमें दस मिनट लग जाएगा। थोड़ा हमें ध्यान रखना पड़ेगा, अदरवाइज़ नूडल्स जो है ओवर कुक हो जाएगा और हमें एकदम ओवर कुक नूडल्स नहीं चाहिए। यहाँ पर नूडल्स को मैंने सेवेंटी परसेंट कुक कर लिया है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ करूँगी और सारा पानी स्ट्रेनर से स्ट्रेन कर दूँगी। नूडल्स को ठंडा होने के लिए रखूँगी। नेक्स्ट हमें कुछ वेजिटेबल्स चॉप करना है। आलू मैंने यहाँ पे दो लिए, उनको चॉप कर लिए। थोड़े से गाजर और बीन्स भी चॉप कर लिए, उनको इसी तरह से चॉप कर लेना है। कैरेट और बीन्स को आप अवॉइड भी कर सकते हैं या फिर आपके पास अवेलेबल है तो आप इसको डाल सकते हैं। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ के अनियन को चॉप कर लिए और दो हरी मिर्च चॉप कर लिए। एंड लास्ट हमें चाहिए थोड़े से पीनट्स, इनको हम यूज़ करेंगे Chowmein में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने पैन गरम कर लिया, उसमें ऑयल दो से तीन चम्मच डाले और हम पीनट्स को एक दो मिनट के लिए ऑयल में रोस्ट कर लेंगे या फिर फ्राई कर लेंगे इस तरह से। दो मिनट बाद ये जो पीनट्स है वो फ्राई हो चुके हैं, तो मैं इनको ऑयल से निकाल कर अलग से एक कटोरी में रख रही हूँ। लेफ़्ट ओवर ऑयल में यहाँ पे मैं अनियंस और ग्रीन चिली को ऐड कर रही हूँ और इसको एक दो मिनट के लिए हम सॉटे कर लेंगे। हमें एकदम ब्राउन होने तक कुक नहीं करना है, बस थोड़ा सा सॉटे करना है। इसमें क्रंचीनेस होना चाहिए। बस एक दो मिनट के बाद इसमें जो मैंने वेजिटेबल्स कट करके रखे थे वो ऐड करेंगे। और इसमें आलू की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि नॉर्मली ये देसी स्टाइल का जो Chowmein मैं बना रही हूँ वो इसी तरीके से बनता है। गाजर और बीन्स मैंने डाले हैं, बट गांव में या फिर जब घर में कलकत्ता में बनाया जाता है तो उसमें गाजर बीन्स नहीं डाला जाता है। अगर होता है तो यूज़ कर लेते हैं, अदरवाइज़ नहीं डालते हैं। तो इसमें मैंने थोड़ा सा सॉल्ट डाला है, अभी बाद में हम एडजस्ट करेंगे सॉल्ट को।
और सॉल्ट डाल के मिक्स करने के बाद इसको कुक करेंगे कवर करके दो तीन मिनट के लिए, ताकि वेजीज़ जो है वो अच्छे से कुक हो जाए। दो मिनट के बाद हम चेक कर लेंगे वेजिटेबल्स कुक हुए हैं कि नहीं। और ये जो वेजिटेबल्स है ये कुक हो चुकी है। मैंने गैस का फ्लेम हाई कर रखा है क्योंकि हमें इसकी सब्ज़ी नहीं बनानी है, हमें बस इसको कुक करना है। और ये अच्छे से कुक हो गया है। तो अब मैं इसमें बॉईल किए हुए नूडल्स या Chowmein डाल रही हूँ। वेजिटेबल्स को मिक्स कर लेंगे हम नूडल्स के साथ और इसमें हम इसके बाद एडजस्ट करेंगे सॉल्ट और बाकी चीज़ें। तो पहले हम वेजिटेबल्स को मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा, ताकि वेजिटेबल्स और Chowmein एक साथ अच्छे से फ्राई हो जाए। अब इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए पीनट्स और ये Desi Style Chowmein में फ्राइड पीनट्स बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। साथ में डालेंगे सॉल्ट। सॉल्ट हमने पहले भी डाला था तो थोड़ा ध्यान में रखकर सॉल्ट का यूज़ कीजिएगा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली। और एंड में डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, बस और हमें कुछ नहीं डालना है। इसमें नमक और काली मिर्च ही डाला जाता है। अब हमें सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और फ्राई कर लेना है एक दो मिनट के लिए। ऑयल का यूज़ बहुत कम करना है। और ये देखिए यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ और इस तरह का Chowmein एक बार बनाकर आप ट्राई कीजिएगा विदाउट एनी स्पेशल मसाला और सॉसेस। ये Chowmein सिंपल बट बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। एकदम देसी स्टाइल में, बहुत कम सामान में, बहुत जल्दी फटाफट ये Chowmein बनाकर आप इंजॉय कर सकते हैं। हर वक्त हम लोग सॉस वगैरह के साथ Chowmein खाते हैं, ट्राई करते हैं, बट इस तरह से सिंपल और easy chowmein एक बार आप ट्राई कीजिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आएगा क्योंकि इसमें मिर्च मसाले सॉस वगैरह बहुत कम है। इनफैक्ट बड़े भी ट्राई कर सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा अलग नॉर्मल Chowmein से हटकर Chowmein है। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए आप सभी को थैंक यू सो मच.